Hello student, welcome back to my channel com से गीता। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो पुनरुत्थान काल है या हाई रेनेसां पीरियड है। तो यहाँ पर हम जितने भी क्वेश्चन हैं पुनरुत्थान काल के हैं, चाहे वो आरंभिक काल के हों चाहे चरम पुनरुत्थान काल के हो, तो यहाँ पर हम सभी देखेंगे कि कौन-कौन से पुनरुत्थान काल के हैं। तो ये आपका रिवीजन टेस्ट है, तो आपका चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे पुनरुत्थान कला का केंद्र था। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं जर्मनी है, इंग्लैंड है, इटली है या फिर फ्रांस है। तो सभी लोग सारे स्टूडेंट आंसर दीजिए, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो सभी लोग बताइएगा। तो फिर उसके बारे में फिर बताते हैं कि जो पुनरुत्थान काल के जो केंद्र हैं वो कौन-कौन हैं, ठीक है। तो चलिए सारे स्टूडेंट जल्दी से आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बिल्कुल इटली हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए पुनरुत्थान काल के बारे में एक बार देख लेते हैं। पहले हम बता देते हैं कि जो हाई रेसाइट पीरियड है, ठीक है, यानी कि जो उसका समय था वो कहाँ, मतलब कब से कब तक था, 1300 से 1530। पहले यहाँ पे जो अर्ली रेनेसा का जो पीरियड है वो 1400 से 1500 है और हाई रेनेसा का जो पीरियड है वो कितना हो जाएगा, 1500 से 1530। और जो पोस्ट रेनेसा यानी कि उत्तर, ठीक है, उत्तर पुनरुत्थान का है तो ये यहाँ से हो जाएगा, यानी कि रीति काल का बता रही हूँ मैं, 1530 से 1600, ठीक है। तो यहाँ पर हम इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे, ये हम पोस्ट रेनेसा बाद में पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे यहाँ पे अर्ली रेनेसा और हाई रेनेसा के जितने भी आर्टिस्ट हैं ये देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी बता देते हैं जो केंद्र हैं, आप ध्यान रखिएगा। देखो इसीलिए बहुत मैं धीरे-धीरे चल रही हूँ कि ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। देखो यहाँ पे केंद्र है, अभी तो आपने बताया कि जो पुनरुत्थान का काल का जो केंद्र है वो इटली बताया, ठीक है। तो यहाँ पे जो केंद्र है इटली है, फ्रांस है, जर्मनी, स्पेन, हॉलैंड, ठीक है। जो इटली है यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो फ्लोरेंस के और यहाँ पे वेनिस के आपके कलाकार देखेंगे। फ्लोरेंस का जो प्रथम कलाकार है वो यहाँ पर याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है। जो फ्लोरेंस का प्रथम कलाकार था वो कौन हो जाएगा, मासाचियो हो जाएगा, ठीक है। और ये रेखांकन में जो मासाचियो की बात कर रहे हैं, जो मासाचियो है वो रेखांकन में निपुण था। रोमन बा मतलब जो रोमन बा इट्रक्शन से ये प्रभावित था, कौन, मासाचियो। और यहाँ पर बता देते हैं जो वेनिस का प्रथम कलाकार है वो कौन है, जियोवन्नी बेलिनी है, ठीक है। ये क्या था, रे मतलब रंगांकन, मतलब ये तो रेखांकन में थे और ये रंग में थे निपुण, ठीक है। ये किससे प्रभावित थे, ये बाइजेंटाइन कला से प्रभावित थे, ठीक है। तो इतना समझ में आया सारे स्टूडेंट को। चलिए तो आई होप कि समझ में आया ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये चीज़ बता दे रही हूँ, अगर बाई चांस अगर किसी को बाई चांस नहीं याद होता है तो इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको बार बार लर्न करिए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो यहाँ पर बता ही दिए हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टू पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि यूरोप की कला के पुनर्जागरण काल का प्रमुख कलाकार कौन था।
तो आप जानते हैं कि पिकासो है या फिर लियोनार्डो दा विंची है या फिर पाओलो उच्चेलो है या फिर टिशियन है। तो यहाँ पर आपको बताने हैं। तो सभी लोग जानते हैं कि जो मतलब यूरोप का मतलब यहाँ पर यूरोप काल का है, ये यहाँ पे पुनर्जागरण काल का तो प्रमुख कलाकार तो सभी लोग जानते हैं। तो यहाँ पर कौन हो जाएगा? लियोनार्डो दा विंची। ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए तो लियोनार्डो दा विंची के बारे में भी पढ़ लेते हैं और साथ साथ में फ्लोरेंस कलाकार के भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो बहुत सारे देखो क्वेश्चन कराने को क्या है, हज़ार दो हज़ार बहुत हो सकते हैं, लेकिन आप कोशिश करिए कि यहाँ पे साथ साथ में क्वेश्चंस भी देती जा रही हूँ जो इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप ये देखिएगा कि जो आरंभिक पुनरुत्थान है, तो आरंभिक पुनरुत्थान का था जो समय वो कितना हो जाएगा, चौदह से, से मतलब यहाँ पे चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी आपका हो जाएगा। ठीक है, जो आरंभिक चौदह सौ से पंद्रह सौ। तो यहाँ पे फ्लोरेंस के कलाकार हैं। तो ये देखो ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि फ्लोरेंस के कौन से कलाकार हैं, इटली के कौन से हैं, वेनिस के कौन से हैं, तो आप याद रखिएगा। तो फ्लोरेंस का जो प्रथम कलाकार तो सभी लोग जानते हैं कौन है, मासाचियो है। इसके अलावा यहाँ पे फ्लोरेंस के कलाकार आपको घिरलैंडियो दिख जाएगा, वेरेचियो है, पेरुजिनो है, लोरेंजो घिबर्ती हैं। ठीक है, यहाँ पे पाओलो उच्चेलो और फ्रा फिलिप्पो लिप्पी है, सांद्रो बोत्तीचेली है और आंद्री देल कास्तानो है और प्री मतलब पियोरो देला फ्रांसिस्का। ठीक है, और यहाँ पे अल्बर्टी हैं और ब्रूनालेशी। तो ये यहाँ पर आप याद करिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो पूछ लिया जाता है तो आप याद करिएगा, सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट है मासाचियो है, गिरलैंडियो है, वेरेचियो है। ठीक है, और यहाँ पर लोरेंजो घिबर्टी हैं, पाओलो उच्चेलो है, फ्रा फिलिप्पो लिप्पी है, एक सांद्रो बोत्तीचेली। ये तो आप बिल्कुल एकदम दिमाग से, एक ब्रूनालेशी भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो लेकिन जो मैंने आपको बताया है उसको तो बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में ना बार बार रिपीट होता है ये क्वेश्चंस कि यहाँ पे फ्लोरेंस के कौन से कलाकार हैं, इटली के कौन से हैं और यहाँ पे वेनिस के कौन से कलाकार हैं, तो इस टाइप से पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो चलिए तो आगे क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है यहाँ पर पुनर्जागरण कला है, जो पुनर्जागरण काल है, ठीक है, तो किस देश के केंद्रों में फली फूली। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो पुनर्जागरण कला जो है, यहाँ पर पुनर्जागरण कला ही है, ठीक है, तो पुनर्जागरण कला जो है यहाँ पे किस देश के केंद्रों में फूल मतलब जो यानी कि विकसित हुई थी सबसे ज़्यादा, वो आप लोग जानते हैं कि इटली है, फ्रांस है, इंग्लैंड है या फिर जर्मनी है। तो यहाँ पर आप बहुत सारे कलाकार देखेंगे, बहुत सारी जगह के क्षेत्र भी देखेंगे कि बहुत सारे केंद्र भी देखेंगे, लेकिन यहाँ पर पुनर्जागरण कला के जिस के मतलब देश में केंद्रों में जो यहाँ पर विकसित हुई थी, सबसे ज़्यादा हुई थी, तो वो कौन सा हो जाएगा, इटली, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर पर बढ़ते हैं। यहाँ पर उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम बताइए। देखो यहाँ पे क्वेश्चन भी दिख जाता है तो सारे स्टूडेंट तो उस पर नज़र होती होगी कि आप पांचवा क्वेश्चन कौन सा है। चलिए तो यहाँ पे उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम बताइए। तो उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम है जियोत्तो है, या फिर फ्रा एंजेलिको है, या फिर बोत्तीचेली है, या फिर राफेल है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार हैं, तो सभी लोग जानते हैं, तो कौन है सभी लोग, सारे स्टूडेंट बताइए कौन हो जाएंगे, जल्दी बताइए कि इसका आंसर बताइए। तो बिल्कुल राफेल सॉरी राफेल हो जाएगा, ठीक है। बाकी कौन से हो जाएंगे जल्दी से बताइए सारे कमेंट करके। बिल्कुल मैंने अभी पढ़ाया था, जियोत्तो पढ़ाया था, फ्रा एंजेलिको और बोत्तीचेली पढ़ाया है। तो जल्दी से बताइए कि तीनों कौन से कलाकार हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, यहाँ पे पाँच नंबर है, द लास्ट जजमेंट पेंटिंग किस चित्रकार की है? ये लियोनार्डो दा विंची की है, यहाँ पर बोत्तीचेली की है, या फिर माइकल एंजेलो, या फिर रेम्ब्रा की है। तो सभी सारे स्टूडेंट जानते हैं द लास्ट जजमेंट बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है। एक द लास्ट जजमेंट और एक और एक आपका कौन सा, नहीं एक हाँ एक अंतिम न्याय वाला सबसे ज़्यादा पूछा, लास्ट जजमेंट भी बोल सकते हैं और इसको अंतिम न्याय भी बोल सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये दोनों ही पूछा जाता है एग्जाम में, तो दोनों ही याद रखिएगा कि कभी हो सकता है द लास्ट जजमेंट उसको प्रोनाउंशिएट कर दें और हो सकता है कि हिंदी में दे दें यहाँ पर आपका अंतिम न्याय। तो अंतिम न्याय किसका हो जाएगा? तो बिल्कुल माइकल एंजेलो का हो जाएगा, ठीक है। एक आपका लास्ट सपर बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, जो अंतिम भोज, अंतिम भोज और एक अंतिम न्याय दो, दोनों ही याद रखिएगा। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि अंतिम भोज किसका है। तो चलिए यहाँ पे द लास्ट जजमेंट देखते हैं। यहाँ पर इसका जो समय है वो पंद्रह सौ चौंतीस का है, ठीक है। तो यहाँ पर याद कर लीजिएगा कि कौन कौन है इसके चित्रकार, माइकल एंजेलो। कौन हो जाएंगे? माइकल एंजेलो, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर बढ़ते हैं। माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित मूर्ति डेविड की कुल ऊंचाई थी। तो यहाँ पर आपको ऊंचाई बतानी है। तो देखो डेविड की मूर्ति बहुत लोगों ने बनाई है, माइकल एंजेलो ने भी बनाई है, बोत्तीचेली ने भी बनाई, यहाँ पर आपको वेरेचियो की भी दिख जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे सबकी ही मूर्ति देखेंगे, तो अभी तो लेकिन हम किसकी बात करेंगे, माइकल एंजेलो की बात करेंगे। तो माइकल एंजेलो ने जो मतलब जो इसकी ऊंचाई है डेविड की वो कितनी हो जाएगी, सत्रह, अठारह, दस, बाईस। तो ये मैंने कराया भी है, तो सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए कि डेविड की मूर्ति की जो ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी। तो बिल्कुल सेवनटीन फीट हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? सेवनटीन फीट, ठीक है, याद रखिए ना, सेवनटीन फीट हो जाएगी। चलिए तो यहाँ पे डेविड की मूर्ति भी देख लेते हैं। ये जो है आपको दिखाई दे रही है ये किसकी है, डेविड की मूर्ति है। और इसकी जो मतलब जो ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी, सेवनटीन फीट हो जाएगी, ठीक है। और ये किस में बनी है, तो बिल्कुल मार्बल में बनी है, ठीक है, याद रखिएगा। और बाकी माइकल एंजेलो सभी लोग जानते हैं कि कहाँ के कलाकार हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे ये पुनर्जागरण के हो जाएंगे। चलिए।
क्वेश्चन नंबर और हम देखते हैं, यहाँ पे साथ साथ में बताते भी जाते हैं कि वेरेचियो, देखो अभी मैंने बिल्कुल वेरेचियो का बताइए, बताया था कि कौन से कलाकार हैं, आरंभिक के हैं या फिर पुनरुत्थान के हैं, जल्दी चरम पुनरुत्थान के, तो बताइएगा। तो आंद्रे देल वेरेचियो हैं, तो इनका जो समय पीरियड है वो इनका जो है यहाँ पर टाइम पीरियड, ठीक है, तो यहाँ पे 1435 से यहाँ पर 88 है। और ये यहाँ पे बता देते हैं कि ये किस में बना है, ब्रॉन्ज में बना है। ये भी डेविड की मूर्ति थी, तो याद रखिएगा माइकल एंजेलो दूसरे कौन से हो जाएंगे, वेरेचियो हो जाएंगे, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। यहाँ पे जो मूर्ति बनाने का समय है वो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, नहीं तो नहीं दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा नीचे करके दिखा देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे 1473 से 1475 तक का समय था। तो देखो मूर्ति है तो मूर्ति बनाने में टाइम तो लगेगा। इसका ये भी बता देते हैं जो वेरेचियो की मूर्ति है वो एक शान और शौकत के लिए इनके लिए प्रसिद्ध थी, किसकी, वेरेचियो की, ठीक है। चलिए तो अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ पर दोनातेल्लो की भी देख लेते हैं। तो साथ साथ में याद भी करते रहिएगा कि आखिर डेविड की मूर्ति किन लोगों ने बनाई थी और इनका क्या क्या समय थे और किसमें बनाई थी। यहाँ पे पहले बता देते हैं कि दोनातेल्लो ने भी बनाई है, यहाँ पर किसने डेविड की मूर्ति बनाई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये एक बनाई है, यहाँ पर एक संगमरमर की है, ये आपको कांस्य में दिख जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो डेविड की आप सब लोग याद करिएगा मूर्ति कौन कौन और किसने बनाई है और कहाँ के कौन कौन कलाकार हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिस्टिन मैडोना को किसने चित्रित किया, तो यहाँ पर सिस्टिन मैडोना को जो चित्रित किया था वो किसने किया था, तो Sistine Madonna, Leonardo da Vinci, Botticelli, Raphael, Masaccio. तो सभी सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए किसने किया था। सबका बिल्कुल जल्दी से आंसर बिल्कुल राइट ही है। चलिए तो यहाँ पर एक मिनट, चलिए तो यहाँ पर सबका राइट क्वेश्चन है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा आपका, बिल्कुल राफेल हो जाएगा। तो राफेल कौन से कलाकार हैं जल्दी से बताइएगा। देखो सब मैं बताती जा रही हूँ, आप लोग साथ साथ में बताते जाइएगा ताकि आपकी बहुत अच्छी सी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। सिस्टिन मैडोना, तो सिस्टिन मैडोना भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पिक्चर भी देख लेते हैं कि सिस्टिन मैडोना है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, चित्र का नाम कौन सा है यहाँ पे, सिस्टिन मैडोना। और जो चित्रकार हैं तो आपने लोग ने बताया ही था कौन है, राफेल है। और ये किस माध्यम में बना है, तो कैनवास पर तैल रंग हो जाएगा, ठीक है, ऑयल ऑन कैनवास। और किस सन में बना है, सन इतना नहीं पूछेगा तो 1521 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, इतना ज़्यादा नहीं पूछता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन कौन सा है, सिस्टिन मैडोना है कैनवास पर, बाकी ये है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कहाँ पर है, जेमार्डी, सॉरी यहाँ पर ऐसे ऐसे नाम होते हैं कि यहाँ पे बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। <laughs> तो यहाँ पर जेमार्ड गर्ली है, अल्टीमिस्टर ड्रेसडेन में है यहाँ पर। एक मिनट चलिए, तो यहाँ पर देख लेंगे, चलिए बताते हैं फिर। चलिए है क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पर।
बाकी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ से सबसे ज़्यादा यही जो इम्पोर्टेंट है माध्यम पूछा जाता है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा यही चीज़ पूछा जाता है किस कलाकार ने बनाया है। देखो अभी तो लोग सब लोग tgt और पीजीटी की तैयारी करने में लगे हैं, नेट की तो बिल्कुल अलग ही तैयारी होती है, एक एक पेंटिंग के बारे में बताया जाता है, एक एक और उसके कलाकार के बारे में बताया जाता है, तो उसकी भी तैयारी कराएंगे साथ साथ में। तो अभी तो यहाँ पर जल्दी से करा देते हैं, फिर कराते हैं आपकी नेट की भी तैयारी। चलिए, तो द प्रसिद्ध जो द प्रसिद्ध बोल रही हूँ, प्रसिद्ध कलाकृति the last सपर के चित्रकार हैं। देखो सारे स्टूडेंट को अगर नींद आ रही है तो बता दीजिएगा, क्लास नहीं रोकेंगे। <laughs> तो यहाँ पर देखो सब लोग पढ़ा करिए, आराम से पढ़ा करिए, क्योंकि तो ये जो चैप्टर है आप लोग भी जानते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर देखो एक तो पिक्चर्स को मैनेज करना और पिक्चर्स को लगाना बड़ा बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है मेरे लिए, तब भी मैंने आपके लिए करा है कि आप लोग को सारी सारी फैसिलिटीज़ मिल सकें, जितना हो सकता है तो इतना तो कर सकती हूँ। चलिए, तो the last सपर है जिसके लिए मैं मैंने बताया था अंतिम भोज, इसको हिंदी में क्या बोल सकते हैं, अंतिम भोज। तो सभी स्टूडेंट जानते हैं किसने बनाया है, तो सभी लोग जानते हैं किसने बनाया है, तो सॉरी विंची, हाँ विंची ने बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे विंची का देखते हैं, the last सपर है, तो यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर है, तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि the last सपर है अंतिम भोज, जो इसका समय था चौदह सौ पचानवे से चौदह सौ अट्ठानवे, और जो इसका जो मतलब ये जो लंबाई है, ठीक है, मीटर या ये लंबाई हो जाएगी 4.6 मीटर और ये 8.8 मीटर। तो आप लोग भी जानते हैं ये एक भित्ति चित्र है। क्या है ये? एक भित्ति चित्र है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि ये यीशु हैं, यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर लोग इनके साथ विश्वासघात करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर इन लोग ने, यीशु ने तो सबसे पहले ही बता ही दिया था कि हमारे साथ कोई एक विश्वासघात करेगा। तो ये लोग पूछ रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं, मैं ही तो नहीं हूँ। ये देखो तीन इतना ज़्यादा अचंभित हो गए, कहीं मैं तो नहीं हूँ। तो उन्होंने बोला था कि यहाँ से कोई मेरे साथ एक मेरे से रोटी का टुकड़ा उठाएगा, जो ब्रेड का टुकड़ा उठाएगा। तो यहाँ पर देखो ये हाथ भी उठ बढ़ा रहा है, तो इसके ऊपर संकेत हो रहा है, ये जो इंसान दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे चित्र में दिखाया है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मिलान के सांता मारिया उपासना गृह में संग्रहित है। तो ये कहाँ हो जाए, मतलब किसका है ये। और बाकी अगर फीट में भी याद करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो 15 फीट है इंटू 28.9 फीट है, याद रखिएगा, मतलब 15.1 इंच फीट हो जाएगा और 28.9 इंच फीट, ओके। चलिए, तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसीलिए मैंने यहाँ पर बता दिया इस पिक्चर के बारे में। तो आप पढ़िएगा, ऐसे पिक्चर के बारे में बताती जाऊँगी तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। वैसे वेस्ट तो नहीं होता है, अगर बताते हैं तो बाद में बताएंगे भी, बहुत सारा टाइम है, हमेशा जुड़ी रहूँगी आप लोगों से, तो पूरा धीरे धीरे करके पढ़ाऊँगी। अभी तो मैं चाहती हूँ कि जल्दी से आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। चलिए, तो यहाँ पर मोनालिसा चित्र की पृष्ठभूमि में निम्नलिखित में से क्या दर्शाया है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो इनकी पृष्ठभूमि जो दर्शाया है वो देवदूत को दर्शाया है, गिरजाघर, इमारतों की गली या फिर दृश्य चित्र। बहुत सारे का कंफ्यूजन होगा कि यहाँ पर इमारतों की गली होगा या फिर बहुत लोगों का कंफ्यूजन होगा कि गिरजाघर होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बहुत सारे स्टूडेंट चलो जानते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल दृश्य चित्र हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो आप देख भी सकते हैं इस पिक्चर को, देखो मैंने यहाँ पे पिक्चर्स भी दिखाई है कि यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये मोनालिसा की है। तो यहाँ पर जो उसका बनाने का समय था 1503। मीडियम आप लोग जानते ही हैं कि ऑयल ऑन पेंट हो जाएगा। जो इसका डायमेंशंस है यानी कि जो इसका आकार है वो कितना हो जाएगा, 77 सेंटीमीटर इंटू 53 सेंटीमीटर। और अगर इंच में बात करते हैं तो 30 इंटू 21 हो जाएगा। और अगर हम बात करते हैं ये कहाँ पर, तो कहाँ पर, तो सभी लोग तो जानते हैं कि ये लूव्र म्यूजियम पेरिस में है, ठीक है। तो याद रखिएगा। चलिए ये तो चीज़ याद हो गया। अब ये सारे स्टूडेंट बताइए कि जो इसका इफेक्ट यानी कि जो टोन है यानी कि जो विधि है, तो सारे स्टूडेंट बताइए कि इस पर कौन सी थी, जल्दी से बताइए। देखो यहाँ पर पहले बता देते हैं, ये एक तो स्फोमेतो आपने पढ़ा होगा शायद। स्फोमेतो होता है कि स्फोमेतो एक आता है कि पूछ लिया जाता है स्फोमेटो होता क्या है, तो स्फोमेटो का यहाँ पर यूज़ हुआ है और यहाँ पे इवन चेरस्क्यूरो का भी यूज़ हुआ है, ठीक है। चेरस्क्यूरो होता है यहाँ पर गहरा छाया प्रकाश और स्फोमेतो होता है यहाँ पर कि मतलब जो लाइन को यहाँ पर मर्ज कर दी जाती है। आपने देखा होगा कि यहाँ पर आईब्रो आपको एक साइड में देखिए कि यहाँ पर जो पिक्चर आपको दिखाई दे रही होगी, चाहे लिप्स हो, चाहे आईब्रो हो, चाहे आईलेसेस हो, तो यहाँ पर जितनी भी है इन रेखाओं को यहाँ पर मर्ज कर दिया है। जितनी भी आपने देखा होगा कि यहाँ पर पूरा हाथ से लेके जितना भी है, तो यहाँ पर इतनी रेखाओं से ज़्यादा यहाँ पर रेखाओं को मर्ज कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर इनकी विशेषता बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर मतलब प्रसिद्ध दिखाई दे, मतलब फेमस है इनकी जो स्फोमेतो और क्यों क्या कहते हैं उसका चेरस्क्यूरो के लिए विंची, ठीक है। तो याद रखिएगा मोनालिसा की पेंटिंग। चलिए तो मोनालिसा की पेंटिंग सभी लोग जानते हैं किसने बनाई है, कौन है और कौन किसने नहीं बनाई है। मीडियम भी सभी लोग जानते हैं, कहाँ पर संग्रहालय है, तो सब कुछ याद करिएगा। चलिए तो यहाँ पर नारी जाति की रहस्यमयी पहेली किसे कहा जाता है, तो ये सब लोग जानते हैं। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन भी दिख रहा होगा तो सब लोग जानते हैं, जल्दी से बताइएगा शिक्षक भी। <laughs> चलिए तो नारी जाति की रहस्यमयी पहेली है से कहा जाता है, तो मैडोना को, यूरोपा, मोनालिसा या फिर मंडोला को कहा जाता है। तो यहाँ पर बता देते हैं, तो सभी लोग जानते हैं कि रानी जाति की रहस्यमयी पहेली है तो बिल्कुल मोनालिसा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये रहस्यमयी मुस्कान के लिए तो जानी जाती है। यहाँ पर देखो पीछे बैकग्राउंड भी देख लीजिएगा, एक यहाँ पर देखो इसके आँख में ये भी है, ये भी बता देते हैं। यहाँ पे मतलब एल एल लिखा है, मतलब एल मतलब लियोनार्डो का यहाँ पे सिग्नेचर भी है। तो यहाँ पर बस इतना ही, ज़्यादा तो नहीं है इससे ज़्यादा, तो चलो बताते हैं, बाकी तो सब बता ही रहेंगे, बस जुड़ते रहिएगा। चलिए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, नारी जाति की रहस्यमयी पहेली किसे कहा गया है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि नारी जाति की रहस्यमयी पहेली किसे कहा गया है, मैडोना को कहा गया है, तो बिल्कुल आपने बता ही दिया था, मोनालिसा को कहा है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है यहाँ पर, लियोनार्डो दा विंची के शिक्षक कौन है? तो यहाँ पर सब लोग बताइए कि जो शिक्षक हैं लियोनार्डो दा विंची के, तो कौन है? लोरे मतलब लोरेंजो गिबर्टी हैं या फिर दोनातेलो हैं, सॉरी यहाँ पे आंद्रिया देल वेरेचियो हैं या फिर जॉर्ज वसारी हैं। तो यहाँ पर सभी लोग को बताना है कि जो इनके शिक्षक थे वो कौन है। तो कौन हो जाएंगे? बिल्कुल वेरेचियो हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? वेरेचियो हो जाएंगे। यहाँ पे ऐसे करके भी लिख सकते हैं वेरेचियो, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम में आने को क्या है, कुछ भी लिख सकते हैं, तो वेरेशियो भी लिख सकती हैं, आंद्रिया देल वेरेशियो, ठीक है। तो वेरेचियो और वेरेचियो एक ही है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर बढ़ते हैं। यहाँ पर चलो फिफ्टीन से बढ़ने से पहले चलो विंची के बारे में भी पढ़ लेते हैं, जब विंची के बारे में आया है। चलिए तो सभी लोग को तो पता ही है कि गुरु कौन है, वेरिचियो है। यहाँ पे बता देते हैं कि लियोनार्डो दा विंची मतलब कहाँ, फ्लोरेंस। यहाँ पे इटली वासी महान चित्रकार हैं, मतलब जो हैं यहाँ पर कौन, विंची। ये एक इटली वासी महान चित्रकार, मूर्तिकार, वास्तुशिल्पी एंड संगीतज्ञ, मतलब कुशल यांत्रिक इंजीनियर तथा वैज्ञानिक भी थे। मतलब कितनी जानते हैं कि यहाँ पर कितनी सारी विशेषता थी। और ये चीज़ मैंने बताया कि तो मतलब यहाँ पर इनको बता देते हैं कि वंडर ऑफ द एज भी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर चेरस्क्यूरो और स्फोमैतो का यहाँ पर प्रयोग किया है किसने, विंची ने किया है बहुत अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पर अपने चित्रों में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा चेरस्क्यूरो और स्फोमैतो, दोनों ही यहाँ पे प्रयोग करे हैं अपने चित्रों में। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पढ़ते हैं कौन सा है। चलिए एक क्वेश्चन भी यहाँ पर है फिफ्टीन, फिफ्टीन पर बढ़ते हैं। फिफ्टीन बढ़ने से पहले यहाँ पर देख लेते हैं। देखो यहाँ पर ये भी बता देते हैं सारे स्टूडेंट को कि चरम पुनरुत्थान काल के, देखो कोई भी स्टूडेंट बोर मत होइएगा। देखो ये तो चीज़ आपके लिए अगर पढ़ लेंगे तो आपके लिए ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। तो यहाँ पर बता देते हैं कि चरम पुनरुत्थान का देखते हैं फ्लोरेंस के कौन कौन से हैं। यहाँ पे लियोनार्डो दा विंची है, राफेल सांजियो है, राफेल है, यहाँ पे राफेल हो गया है, मतलब राफेल करिएगा। माइकल एंजेलो है और यहाँ पे दोनातो क्रामते हैं, यहाँ पे आंद्रिया देल सार्तो हैं। तो यहाँ पर जो तीन आपको दिख रहे होंगे वन टू थ्री, तो इनको तो बहुत अच्छे से याद करिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वैसे भी मैंने चरण पुनरुत्थान में आपको कोई सा भी ऐसा क्वेश्चन नहीं छोड़ूंगी, आपको सब मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपका एग्जाम में नहीं मिलेगा, इतना ही पढ़ लेंगे आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रहेगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पर बढ़ते हैं फिफ्टीन पर।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि मैरिज ऑफ वर्जिन चित्र किसके द्वारा चित्रित है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि मैरिज ऑफ वर्जिन है वो किसके द्वारा चित्रित है। तो सभी स्टूडेंट जल्दी से बताइए कि किसके द्वारा चित्रित है। Leonardo da Vinci, Turner, Durer, Raphael. तो यहाँ पर बताना है, तो सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए कि मैरिज ऑफ वर्जिन, ठीक है, तो मैरिज ऑफ वर्जिन किसका हो जाएगा? तो बिल्कुल राफेल का हो जाएगा। देखो ये जो पिक्चर्स आपको बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो, इसीलिए मैं तीन ऑप्शन के बारे में इसलिए पहले से नहीं बता रही हूँ, क्योंकि मैं साथ साथ में एक एक करके चल रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज क्रिएट करता है, इसीलिए मैं बता नहीं रही हूँ कि देखो ये तो सब लोग जानते हैं कि विंची कहाँ के हैं, टर्नर, ड्यूरर सब जानते हैं, तो मैंने सबको पढ़ाया ही है, तो सभी लोग जानते ही हैं, ठीक है। तो चलिए बताइएगा अभी। चलिए तो यहाँ पे देख लेते हैं वर्जिन जो है किसका, मैरिज ऑफ वर्जिन है, यहाँ पर पिक्चर्स है तो आप देख सकते हैं। चलिए तो यहाँ पर नेक्स्ट है, तो ये किसका हो जाएगा, राफेल का हो जाएगा। याद करते जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर साथ साथ में याद भी करते जाइएगा। तो चलिए यहाँ पर यूरोप की कला में किस कलाकार को डिवाइन पेंटर कहा गया है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो डिवाइन पेंटर कहा गया है वो किसे कहा गया है, Michelangelo, Giorgione, Leonardo da Raphael. तो सभी लोग जानते हैं कि सब चरण पुनरुत्थान के काल वो यहाँ पे हाई रेनेसा के आपको कलाकार दिख जाएंगे, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा कलाकार है जो डिवाइन पेंटर है, तो बिल्कुल कौन हो जाएगा, राफेल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर बढ़ते हैं। सेवनटीन क्या कह रहा है कि यहाँ पर शैल खंडों की कुमारी किस कलाकार ने बनाया है? तो यहाँ पे शैल खंडों की कुमारी के बारे में बताना है। यहाँ पे शैल खंडों कुमारी जो कलाकार देखते हैं यहाँ पर राफेल है, नंदलाल बोस है, जामिनी। यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा आसान हो गई, ये तो ऑप्शन ही बहुत ही ज़्यादा ऐसे हो गए तो बहुत जल्दी आप लोग आंसर दे सकते हैं। तो राफेल, राफेल यहाँ से कट होता है, है ना, तो सॉरी राफेल राफेल करनी, तो यहाँ से एक राफेल कट होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया, जामिनी बना नहीं सकते हैं, नंदलाल बोस बना नहीं सकते हैं, है ना, तो फिर कौन हो सकता है? <laughs> चलिए तो यहाँ पर चलिए बता दें, ये सभी गलत है, यहाँ पर बता देते हैं सभी गलत है, सभी हो गया है गलत। चलिए तो यहाँ पर विंची हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो एक कट हो गया, तो ये भी कट हो गया, चारों ही ऑप्शन कट हो गए। तो यहाँ पे शैलखंडों की कुमारी है, ठीक है, तो या फिर वर्जिन ऑफ द रॉक्स भी बोल सकते हैं, वर्जिन ऑफ द रॉक्स. तो यहाँ पे पिक्चर्स भी दिखा देते हैं कि ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पे चलिए पिक्चर्स देखते हैं। यहाँ पर वर्जिन ऑफ द रॉक्स है, तो इसके बारे में पढ़ते भी हैं। यहाँ पर पहले देख लेते हैं वर्जिन ऑफ द रॉक्स, ये देख रहे हैं यहाँ पर, इसके बारे में मैंने पूरी बताया भी है, आप शॉर्ट्स भी देख सकते हैं, बहुत अच्छे से बताया है, पूरी फुल डिटेल्स बताई है, ठीक है। तो यहाँ पर दो चित्र ही बनाए, तो यहाँ पे पहले चित्र के बारे में देख लेते हैं, वर्जिन ऑफ द रॉक्स ये तो बताया ही है, बाकी हम हिंदी में कह सकते हैं शैलखंडों की कुमारी, ठीक है। तो दोनों ही पढ़िएगा। तो बाकी चित्रकार का नाम है वो कौन से हो जाएंगे, लियोनार्डो दा विंची हो जाएंगे। बाकी ये किस पे बना है, ऑयल ऑन कैनवास पे बना है। बाकी चित्र का समय इतना नहीं पूछेगा, लेकिन आप याद कर लीजिएगा।
बाकी तो बस ये याद कर लीजिएगा, हाँ पंद्रहवीं शताब्दी का है, ठीक है। बाकी आकार देख लेते हैं, आकार और यहाँ पर संग्रहालय, तो लूव्र संग्रहालय लंदन भी हो जाएगा इसका, लंदन। चलिए तो यहाँ पे नेक्स्ट बढ़ते हैं, फ्रा एंजेलिको किस शैली का चित्रकार था? तो आपको यहाँ पर बताना है फ्रा एंजेलिको। तो फ्रा एंजेलिको के बारे में पढ़ा ही है तो सभी लोग जानते ही हैं कि किसका चैप्टर चल रहा है, तो सभी लोग बता देंगे, तो आसान सा क्वेश्चन है इसलिए मैंने टिक लगा दिया। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 19 पर बढ़ते हैं। 19 से बढ़ने से पहले यहाँ पर चलो फ्रा एंजेलिको के यहाँ पे चित्र देख लेते हैं। तो यहाँ पर मिस्र को पलायन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत तो बहुत ही ज़्यादा। देखो एक मैं यहाँ पर बता देती हूँ कि यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है और फिर लास्ट में बोल देती हूँ कि नहीं ये भी है, है ना। तो स्टूडेंट मैं देखती हूँ मैसेज, ठीक है, तो यहाँ पर बोलते हैं हाँ सभी इंपॉर्टेंट है। तो मैं तो इसलिए कहती हूँ कि देखो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, फिर सभी इंपॉर्टेंट हो जाता है, दो तीन रह ही जाते हैं, उसको भी याद कर लो। चलिए तो यहाँ पर बात करते हैं फ्रा एंजेलिको है तो मिस्र को पलायन है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, मिस्र को पलायन। कुमारी का अभिषेक है, ठीक है, देवदूत संगीतज्ञ है, ये भी याद करिएगा, अंतिम न्याय ये भी याद करिएगा। मैं तो कहती हूँ मतलब यहाँ पर ये तो नहीं कह सकती हूँ, अब ये याद कर लीजिएगा। अब मैं, मैं कह रही हूँ कि चारों याद करो तो है ही चारों, ये पांचों के पांचों जितने भी हैं यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा famous painting है, तो इसको ज़रूर याद करिएगा कि फ्रा एंजेलिको की मिस्र को पलायन, कुमारी का अभिषेक, देवदूत संगीतज्ञ, अंतिम न्याय तथा भविष्यवाणी है, ठीक है, तो याद रखिएगा सभी हैं, ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए तो इसीलिए मैं याद करवा रही हूँ कि जल्दी से याद कर देखो, ये तो ज़रूर एग्जाम से पहले इसको तो देख के जाइएगा ज़रूर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। चलिए तो यहाँ पे चरम पुनरुत्थान वेनिस का प्रथम प्रमुख चित्रकार किसे माना जाता है? टिशियन, कैराविजियो, जॉर्जियन या फिर लॉरेंजो लोटो है, इनको किसमें माना जाता है? तो सभी लोग बताइए। तो सभी लोग तो जानते हैं कि टिशियन होता है, कै-, कैराविजियो होता है। कैराविजियो तो सभी लोग जानते हैं, कहाँ के कलाकार जल्दी से बताइए, टिशियन भी बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? जॉर्जियोन हो जाएगा, ठीक है, कौन हो जाएगा? जॉर्जियोन। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चरम पुनरुत्थान के भी देख लेते हैं कलाकार। तो यहाँ पे कौन कौन से हैं देखते हैं। यहाँ पे फ्लोरेंस के मैंने बता ही दिया था कि ये तो तीन बिल्कुल याद करिएगा। वेनिस के आप देख लेते हैं, वेनिस के यहाँ पे जॉर्जियोन है, ठीक है, तो यहाँ पे जॉर्जियोन को ज़रूर याद करिएगा, कौन से हो जाएंगे आपके वेनिस के कलाकार हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हाँ क्वेश्चन नंबर 22 देख रहे होंगे कि बच्चे हाँ अल्बर्ट ड्यूरर किस देश का कलाकार है <laughs> तो बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए, तो जॉर्जियोन है तो यहाँ पर यही चीज़ आया था, यहाँ पे जॉर्जियोन हो जाएगा, ठीक है। तो ये किसके हैं आपका वेनिस के कलाकार हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे वेनिस, चलिए नेक्स्ट है, बिल्कुल वेनिस ही कर दिया है बिल्कुल। चलिए तो यहाँ पे हो जाएगा जॉर्जियन और टिशियन को याद करिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है, अल्बर्ट ड्यूरर किस देश का कलाकार है? तो सभी लोग जानते हैं अल्बर्ट ड्यूरर किस देश का कलाकार है, तो सब लोग जल्दी से बताइएगा। जर्मनी के हैं, हॉलैंड के हैं, फ्रांस के हैं या फिर इटली के हैं? तो सभी लोग बताइए। तो बिल्कुल किसका हो जाएगा? जर्मनी का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? जर्मनी। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहाँ पे जर्मनी के देख ही लेते हैं कि जर्मनी के कौन से हैं कलाकार, ज़रा देखते हैं। यहाँ पे जर्मनी के हैं जो कलाकार हैं, जो छापाकार हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अल्बर्ट ड्यूरर हैं, मार्टिन शानगौर हैं, लूका क्रेनिक हैं और माथियास यहाँ पे गुनवार्ड हैं और लास्ट आपका कौन सा हो जाएगा? हॉन्स हॉलविन कंस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा यही चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ये भी तो पूरा सब हिलने लगा। <laughs> चलिए मार्टिन शानगौर, ये दो याद करिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ड्यूरर कहाँ के हो जाएंगे? जर्मनी के हो जाएंगे। और बाकी किससे संबंधित है? पुनरुत्थान काल से संबंधित है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कह रहा है? ड्यूरर द्वारा निर्मित द लाइफ ऑफ वर्जिन क्या है? जो ड्यूरर की है, ड्यूरर तो आप लोग जानते हैं कौन से कलाकार हैं, छापाकार हैं। तो छापाकार हैं तो समझ जाइएगा कि बिल्कुल प्रिंट करके ही बनाया होगा। तो यहाँ पे ड्राइंग करने में नहीं बनाया, भित्ति चित्र नहीं है, तो यहाँ पे मूर्ति कला भी नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल वुडकट हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, याद करिएगा, सब इंपॉर्टेंट है। मैं साथ साथ में बोलती जाती हूँ कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, याद करिएगा। <laughs> देखो ये एक सीरीज़ है, पहले बता देती हूँ। यहाँ पे सारा आपको जितना भी जितना भी वर्जिन की जो है उनको सबकी लाइफ के बारे में सबको दिखेगा। यहाँ पे वुड कट है तो यहाँ पे छापा कला में आ जाएगा आपका ये, ठीक है। तो यहाँ पे छापाकार हैं तो जियो मतलब ड्यूरर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है माइकल एंजेलो द्वारा वेटिकन सिटी में सिस्टिन चैपल की छत चित्रण के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया गया? टेम्परा का, मिक्स मीडिया या फिर ऑयल या फिर वो फ्रेस्को। तो यहाँ पर आपको बताना है किस तकनीक का प्रयोग हुआ है। फ्रेस्को, मिक्स मीडिया तो सभी लोग जानते हैं, ऑयल तो होगा नहीं, मिक्स मीडिया होगा नहीं, टेम्परा होगा नहीं, ठीक है। तो बिल्कुल ये तो आसान सा क्वेश्चन है, तो सभी लोग जानते हैं। तो सिस्टिन चैपल की छत भी दिखा देते हैं यहाँ पर, कितना ज़्यादा खूबसूरत है, देखने का मन करता है। चलिए तो माइकल एंजेलो है, तो यहाँ पर क्या है समय इनका? चौदह सौ पिछहत्तर से पंद्रह सौ चौंसठ है। बाकी ये सिस्टिन चैपल की छत है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका समय पंद्रह सौ आठ से लेके पंद्रह सौ बारह, कितना समय लगा था आप खुद सोचिए, है ना। तो यहाँ पर जो माइकल एंजेलो हैं, इन्होंने कमरे में बंद होकर यहाँ पर बहुत सारी चित्रकारी हैं, इनको पसंद नहीं आया था, बहुत सारे आर्टिस्ट ने मिलकर किया था, उनको पसंद नहीं आया था, तो यहाँ पे सब कुछ बिगाड़ के फिर से दोबारा किया है। चलिए तो यहाँ पर बड़ी लंबी कहानी है, इसके बारे में बाद में बताएंगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, किस शहर को मध्य का युग, यहाँ पर ये थोड़ा सा कंफ्यूज मुझे लग रहा है कि रोम और ठीक है, तो यहाँ पर इसको कट करते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी फोर पर बढ़ते हैं, ठीक है, यहाँ पे डाउट वाले नहीं क्वेश्चन में रखती हूँ। चलिए, माइकल एंजेलो का जन्म कहाँ हुआ था? तो माइकल एंजेलो का वैसे यहाँ पर रोम ही लग रहा है मुझे राइट आंसर, ऐसी बता रही हूँ आपको। <laughs> चलिए, तो माइकल एंजेलो का जन्म कहाँ हुआ था? तो सभी लोग जानते हैं कहाँ हुआ था, फ्रांस, इटली, कहाँ हुआ है, युगस, क्या कौन सा नाम है, बोलीविया, ठीक है। तो माइकल एंजेलो के बारे में भी पढ़ते हैं यहाँ पर, पहले तो देख लेते हैं माइकल एंजेलो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे इटली के हैं, ठीक है। तो ये इटली, इटली, अच्छा यहाँ पे इटली है, चलिए इटली है तो चलिए, तो इटली है, यहाँ पे, यहाँ पर तो नहीं दिया है, कोई बात नहीं, तो यहाँ पे बता देते हैं वो माइकल एंजेलो के बारे में, तो ये तो समय पढ़ ही लिया है। तो माइकल एंजेलो एक है मूर्तिकार भी हैं, चित्रकार भी हैं, स्थापत्य और कवि भी थे। कौन? माइकल एंजेलो। माइकल एंजेलो को बरोक कला का पिता कहा जाता है। सबके सबके अलग-अलग, सबको कोई ना कोई पिता है, तो ये बरोक कला के पिता हैं, ठीक है। ये इनको ए स्कल्पचर हू पेंटेड, मतलब इनका कथन है एक ए स्कल्पचर हू पेंटेड। चलिए, यहाँ पर पिएटा किस इतावली, यहाँ पर एक मिनट, पिएटा किस इतावली पुनर्जागरण मूर्तिकार की प्रसिद्ध संगमरमर मूर्ति है? तो यहाँ पर मूर्ति बतानी है यहाँ पर पिएटा की। तो माइकल एंजेलो बुओनारोटी है, यहाँ पर हेनरी मूर है, अल्बर्ट जियाकोमेत्ती है, या फिर दोनातेल्लो है। तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं माइकल एंजेलो, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए इनके बारे में देख लेते हैं कौन है कौन नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, सॉरी यहाँ पर डेविड की, सॉरी डेविड कह रही हूँ, डेविड ही याद आ रहा है। चलिए तो यहाँ पर पिएटा है, तो पिएटा के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पे माइकल एंजेलो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर चलिए क्वेश्चन नंबर है माइकल एंजेलो, क्वेश्चन नंबर कह रही हूँ, यहाँ पे जो देख रहे हैं ये क्या है, पिएटा की, क्या है ये, पिएटा की है। बाकी बता देते हैं यहाँ पर किस माध्यम में बना है, तो किसमें बना है, संगमरमर बना है, ठीक है, याद रखिएगा। बाकी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना ज़्यादा। बाकी ये वेटिकन सिटी में है, Saint Peter Basilica Vatican City. बाकी ये हाई रिनेसा की तो सब लोग जानते ही हैं, पिएटा की है ये भी जानते हैं, किस माध्यम में बना है तो संगमरमर में बना है। माइकल एंजेलो है तो सब लोग जानते हैं। चलिए तो यहाँ पर इनकी मतलब जो डेथ होने के बाद यहाँ पे मैरी हैं, इनकी माता हैं, तो उनके यहाँ पर गोद में लेटे हुए हैं। कितनी उदासी की बात है। चलिए उदासी की नहीं दुख की बात है। चलिए तो यहाँ पर प्राइमावेरा तथा टेम्पटेशन किसका चित्र है? तो यहाँ पे टेम्पटेशन का तो चित्र नहीं दिखाऊंगी, यहाँ पर प्राइमावेरा का है तो प्राइमावेरा के बारे में देखते हैं। बाकी आप क्वेश्चन बताइए इसका राइट आंसर। ये क्रा एंजेलिको नहीं है, ये फ्रा एंजेलिको है। <laughs> ठीक है, तो थोड़ा तो आप समझदार हैं, समझ सकते हैं। तो यहाँ पे प्राइमावेरा तथा टेम्पटेशन किसका चित्र है? तो सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या है, बताइएगा।
एक बार मैं और लिख दे रही हूँ, चलिए तो एक बार और लिख देती हूँ। ईशा का जन्म तो पता ही है कि ईसा का जन्म किसका हो जाएगा आपका, किसका, वास्तविक, सॉरी वास्तविक शूली भी कह इनका है, अन्य में बता देते हैं। मिस सॉरी वीनस का जन्म, वीनस का जन्म आपका कौन सा हो जाएगा, बोत्तीचेली, ठीक है, किसका हो जाएगा, बोत्तीचेली हो जाएगा। और मिश्र को पलायन आपका कौन सा हो जाएगा, और देवदूत संगीत, ये दोनों ही किसका हो जाएगा, सॉरी फ्रा एंजेलिको का हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए तो क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। यहाँ पर चार धर्मदूत तथा प्रलय किसका चित्र है, तो आपको बताना है। यहाँ पे बताइए वेरिचियो का है, सॉरी पाउलो, सॉरी पाउलो चेलो, ये फिर से यहाँ पर थोड़ा सा हो गया है उच्चेलो, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाउलो उच्चेलो, ठीक है। तो यहाँ पे वेरिचियो का बताना है, फ्रा फिलिप्पो लिप्पी है ये, फिलिप्पो लिप्पी, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया तो आप समझ सकते हैं, थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है। यहाँ पे एक टाइपिस्ट रखना पड़ेगा तभी लगता है मिस्टेक नहीं होगी। यहाँ पे जल्दी जल्दी की वजह से हुआ है कि मैंने सोचा आप लोग की क्लास मिस ना हो जाए। तो यहाँ पे चलिए वेरिचियो है, पाओलो चेलो है, तो यहाँ पर बिल्कुल आपका चार धनदूत तथा प्रलय किसका हो जाएगा, पाओलो उच्चेलो का हो जाएगा। साफ से कर देती हूँ, अच्छा तो अच्छे समझ में आएगा, पाओलो उच्चेलो, ठीक है, याद रखिएगा। परिप्रेक्ष्य के ये क्या है, आविष्कार, मतलब जो है परिप्रेक्ष्य के आविष्कार करता है, किसके, परिप्रेक्ष्य के, ठीक है। बाकी उनको पक्षी का भी चित्रकार कहा जाता था, ठीक है, बाकी जैसे जहांगीर काल में मंसूर को कहा जाता था। चलिए यहाँ पे थर्टी वन है, यहाँ पे द त्रि वो सॉरी द ट्रिनिटी किसका चित्र है, तो आपको बताना है द ट्रिनिटी किसका है, घिवर्ती, पेरोजिनो, मासाचियो, पाओलो उच्चेलो। तो सभी लोग जानते हैं जो द ट्रिनिटी किसका हो जाएगा, मासाचियो का हो जाएगा। किसका हो जाएगा, मासाचियो का हो जाएगा, याद रखिएगा। बाकी घिबर्ती पेरोजिनो बताइए कहाँ पर कौन सा है, बताइएगा। तो यहाँ पे बताइए सभी सारे स्टूडेंट। चलिए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर बढ़ते हैं। थर्टी टू क्या कह रहा है, जर्मनी के छापाकार कौन हैं, तो बताना है। पीटर गेल है यहाँ पर, ड्यूरर है, पाओलो वेरोनीज है, या फिर यहाँ पे फिर से टिट्टोरेटो को ऐसे लिख दिया है यहाँ पर, या तेनोरेटो या टिट्टोरेटो कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बता देते हैं ये दोनों, सॉरी फिर से मिस्टेक हो गया यहाँ पर। तो यहाँ पर बताते हैं ये चीज़, ये दोनों जो चित्रकार हैं ये कौन से हो जाएंगे आपके, रीतिवाद के हो जाएंगे। रीतिवाद आपको बाद में पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे ज़रूर, या फिर उत्तर, उत्तर चरम पुनरुत्थान जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, जो वेनिस की है। चलिए तो यहाँ पे बता देते हैं जो इसका राइट आंसर है वो कौन हो जाएगा, ड्यूरर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना कौन हो जाएगा, ड्यूरर हो जाएगा। बाकी पीटर गेल तो आपको पता ही था ये किसके हो जाएंगे, हॉलैंड के हो जाएंगे, याद कर लेना। बाकी पीटर गेल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं यहाँ पे थर्ड, इसको चलो बता देते हैं, यहाँ पे अल्बर्ट ड्यूरर का आया है तो इनके बारे में बता देते हैं।
तो ये पुनर सॉरी फिर से एक तो पेन लेना भूल जाते हैं, इसमें बड़ा बेकार <laughs> सिस्टम होता है। चलिए तो यहाँ पर है जर्मनी छापाकार अल्बर्ट ड्यूरर, मार्टिन शानगॉड, यहाँ पे लूका, ये तो सब मैंने आपको बताया ही था। अल्बर्ट ड्यूरर ज़रूर याद कर लेना, बस यही कहना चाहती हूँ। बाकी जर्मनी के हैं, याद रखिएगा। वेनिस के कलाकार, देखो इसीलिए मैं पता है बार बार रिपीट इसलिए कर रही हूँ कि ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। बाकी मेरा रिपीट करने का ऐसा कोई वो नहीं है, बस आपको याद हो जाएगा, बस इसीलिए रिपीट कर रही हूँ। तो वेनिस के कलाकार हैं, यहाँ पर आपको बताना है। आंद्रिया मांगटेना है, ये मांगटेना है तो यहाँ पे थोड़ा सा वो हो जाता है कभी-कभी, तो आंद्रिया मैंगटेना है, मैंगटेना भी बोल सकते हैं, आंद्रिया मैंगटेना। आंद्रिया देल सार्तो हैं, ये चरम पुनरुत्थान के हैं कलाकार। कौन से? तो वेनिस के जो कलाकार हैं, आपने अगर पढ़ा होगा तो आंद्रिया मांगटेना है, इंपॉर्टेंट है ये वाला, बता रही हूँ, ये मत नहीं कि ऐसा क्वेश्चन है। तो वेनिस का कलाकार है तो ये कौन सा हो जाएगा? आंद्रिया मांगटेना है। तो बाकी तो वेनिस का ये हो जाएगा आपका, फ्लोरेंस के हो जाएंगे, ये भी आपके, ये दोनों ही फ्लोरेंस के हो जाएंगे, ये समझ लीजिए। तो ये फ्लोरेंस के हो जाएंगे, तो याद रखिएगा फ्लोरेंस के कौन से कलाकार हैं, वेनिस के कौन से कलाकार हैं, तो सब याद करिएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी भूलिएगा नहीं, अच्छे से याद करिएगा, एग्जाम में आपके कम से कम एक या दो क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा ऐसा। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पर चरम पुनरुत्थान क्वेश्चन नहीं, मतलब जो इसके बारे में बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं कौन से हैं फ्लोरेंस के, तो रिपीट करा रही हूँ देखो इसीलिए मैं बार बार। तो लियोनार्डो दा विंची याद करना फ्लोरेंस के हैं, राफेल सांजियो, माइकल एंजेलो, या फिर मतलब यहाँ पर ये तो आप सोचेंगे कि इटली, मतलब यहाँ पे इटली, तो यहाँ पर इनके केंद्र हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों तेलों, ये ऐसा नहीं कि फ्लोरेंस भी दे देगा इटली भी दे देगा, ऐसा नहीं है, फ्लोरेंस लगेगा इटली। चलिए तो यहाँ पे आंद्रिया, बाकी ये तीनों याद करना है, तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेनिस के दो याद करना है, यहाँ पे जॉर्जियोन और ये जॉर्जियोन हो गया है, यहाँ पे जॉर्जियोन, जॉर्जियोन ये ऐसे यहाँ पर होगा जॉर्जियोन, ठीक है। तो यहाँ पे याद करना जॉर्जियोन और टिशियन। चलिए तो अब बढ़ते हैं यहाँ पे थर्टी फोर क्वेश्चन पे, क्या कह रहा है, फ्लोरेंस का प्रथम कलाकार कौन है? तो आपको बताना है जो फ्लोरेंस का कलाकार है वो कौन है, तो बताइएगा कि कौन है। आंद्रिया मानतेना है, यहाँ पर जेंतील वैलिनी है, या फिर मासाचियो है। तो यहाँ पर बताइए क्या है इसका राइट आंसर। तो सभी लोग बिल्कुल राइट आंसर बता रहे हैं, तो मासाचियो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा, मासाचियो हो जाएगा। बाकी ये दोनों कलाकार हैं, तो सभी लोग अभी बताइए, बस बता देते हैं, इन दोनों का नाम नहीं लिखा है तो बता देती हूँ। वेनिस का ये तो बाकी नेट वालों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी tgtpgt के लिए इतना ये वाला मैं इनकी बात कर रही हूँ, ये बात नहीं कर रही हूँ, ये वाले दोनों की बात कर रही हूँ। तो ये क्या फ्लोरेंस का जो प्रथम कलाकार हो जाएगा, तो बिल्कुल मासाचियो हो जाएगा, ठीक है। और बाकी जियोवानी बेलिनी है, ये वेनिस का प्रथम कलाकार था। कौन? बेलिनी, जियोवानी वेलिनी, ये वेनिस का प्रथम कलाकार था जियोवानी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है इसलिए बता दिया मैंने आपको। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या कह रहा है, वेनिस की कला किससे प्रभावित है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो वेनिस की कला है वो किससे प्रभावित है। रोमन, इट्रस्कन, गोथिक, ये गोथिक लिखा है, फिर से मिस्टेक मिस्टेक हो जाती है तो बड़ा गुस्सा आता है। चलिए तो यहाँ पे गोथिक, फिर से मिस्टेक <laughs> मतलब यहाँ पर भी मिस्टेक कर रही हूँ लिखने पर भी। चलिए तो ये गोथिक है, ठीक है, तो बाइजेंटाइन। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा वेनिस की कला से प्रभावित था। तो वेनिस की कला किससे प्रभावित है तो आपको बताना है, तो किससे प्रभावित है तो बताइएगा सारे स्टूडेंट। ये ज़्यादा कलर दिख नहीं रहा है। चलिए तो बिल्कुल आपका कौन सा हो जाएगा, बाइजेंटाइन से प्रभावित थी, याद रखिएगा। अगर हम रोमन और इट्रस्कन की बात करें तो ये फ्लोरेंस की कला से प्रभावित थी, ठीक है, फ्लोरेंस, ठीक है, याद रखिएगा फ्लोरेंस, ये फ्लोरेंस की कला से, रोमन इट्रस्कन मतलब फ्लोरेंस की कला इन मतलब इन दोनों से प्रभावित थी, ये कह सकते हैं। पति यहाँ पे ये पहले आया ना रोमन और इट्रस्कन, तो रोमन और इट्रस्कन एरो ऐसा होना चाहिए, फ्लोरेंस की कला रोमन बाय इट्रस्कन, मतलब कितना ज़्यादा गंदा कर दिया है यहाँ पर। <laughs> तो याद रखिएगा। बाकी सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए कि वेनिस का चरम पुनरुत्थान के जो प्रमुख कलाकार हैं बताइएगा कौन से कौन से थे, अभी मैंने बताया है, जल्दी से वेनिस का बताइएगा, दो ही कलाकार बताए हैं, जल्दी से बताइए तो कौन हो जाएगा। देखो आंसर देते रहिएगा, देखो आपका ही रिवीजन होगा बहुत अच्छा सा, ठीक है, तो सब लोग बिल्कुल जुड़े रहिएगा। और बाकी नींद वींद को थोड़ा सा त्याग दो, बाकी नींद वींद को छोड़ो। मुझे भी नींद आती है लेकिन मैं भी नहीं सोती हूँ, आप लोग के लिए वीडियो बनाती रहती हूँ कि हाँ मुझे भी बहुत, मैं भी सोचती हूँ कि काश सो जाऊँ सो जाऊँ, लेकिन मैं नहीं सोती हूँ। तो आप लोग जगते रहिए, ठीक है। तो मैं बार बार यही कहती हूँ कि जो जागता है वो पाता है, जो सोता है वो खोता है, इसलिए सोते सोते खोइए मत, इसलिए जागिए और पाइए। चलिए तो चरम पुनरुत्थान के कलाकार हैं तो वो कौन से हैं, आंद्रिया देल सार्तो हैं, ये थी, ठीक है। यहाँ पे इतना ज़्यादा वो नहीं है, ये बस पूछे आंद्रिया देल सार्तो, ठीक है। सांद्रो बोत्तीचेली हैं, पाओलो उच्चेलो हैं, ये वैर फिर से ये देखो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो बाकी तो समझ सकते हैं कि हाँ ये वेरिचियो ही है, ठीक है, तो वेरिचियो हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चरम पुनरुत्थान के जो कलाकार हैं वो कौन हो जाएंगे यहाँ पर आपके, वैसे तो चरम पुनरुत्थान के आपको बोत्तीचेली भी, पाओलो चेलो भी, ठीक है। तो यहाँ पे यह भी बता देते हैं, तो ये बाकी तो है ही, ये बता देते हैं कि ये आ, मतलब आरंभिक के हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएंगे ये आपके फ्लोरेंस के आरंभिक के कलाकार हो जाएंगे, कहाँ के, आरंभिक पुनरुत्थान, ठीक है, ये आरंभिक। तो मैंने आपको लिख ही दिया है यहाँ पे आरंभिक और चरम पुनरुत्थान के सभी कलाकार ज़रूर याद करिएगा, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट भूल जाते हैं तो ज़रूर याद करिएगा। बाकी the gates of paradise most important है, बहुत बार एग्जाम में आता है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं the gates of paradise किसकी मूर्ति है, यानी भी ये गेट है, मूर्ति है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको बताना है कि लारेंजो घिबर्ती हैं, दोनातेलो हैं और बैरेचियो हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है क्या है इसका राइट आंसर। तो बताइए, तो गेट्स ऑफ पैराडाइज किसकी है, जल्दी से बताइए। तो बिल्कुल लॉरेंज घिबर्ती की हो जाएगी, ठीक है, किसकी हो जाएगी? लॉरेंज घिबर्ती की हो जाएगी, याद रखिएगा। चलिए तो अब हम बता देते हैं कि यहाँ पर इनका जो गेट्स ऑफ पैराडाइज की दिखा देते हैं आपको, लॉरेंज घिबर्ती का देखते हैं यहाँ पर, एक मिनट, चलिए दोनों ही हैं। चलिए तो यहाँ पर बता देते हैं कि लॉरेंज घिबर्ती का जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं, ठीक है, तो ये इनका जो समय है, ये टाइम पीरियड है। बाकी ये ब्रॉन्ज डोर है, यहाँ पे इसका नाम है गेट्स ऑफ पैराडाइज है, ठीक है। यहाँ पे ये स्वर्ग का दरवाज़ा है, ठीक है, ये स्वर्ग का दरवाज़ा कितना खूबसूरत है। चलिए तो यहाँ पे ये ब्रॉन्ज में बना हुआ है, बाकी किसने बनाया है? लॉरेंस गिबर्टी ने बनाया है। चलिए तो अब हम देखते हैं यहाँ पे द गेट्स ऑफ हेल. तो अगस्त रॉडिन जल्दी से बताइए कि कहाँ के कलाकार हैं, देखते हैं कौन स्टूडेंट बताता है, तो जल्दी से बताइएगा कि जो गेट्स ऑफ पैराडाइज जो है यहाँ पर क्या कहते हैं, ये इनका समय ब्रॉन्ज हो जाएगा, ये मतलब किस में बनाया है इन्होंने, यहाँ पे अगस्त रॉडिन ने बनाया है ब्रॉन्ज में, ठीक है, याद रखिएगा किसमें बनाया है, ब्रॉन्ज में बनाया है। ये गेट्स ऑफ हेल है, ये नरक का दरवाज़ा है। वैसे ये भी अच्छा लग रहा है वैसे। <laughs> चलिए तो यहाँ पर है गेट्स ऑफ हेल। चलिए तो यहाँ पे दोनों आपने देख लिया। यहाँ पे मैं बता रही थी कि आपको मैं पिक्चर्स ज़रूर दिखाऊंगी, एक में पिक्चर्स क्या थोड़ी सी पिक्चर्स रह गई है तो उसको भी मैंने सोचा कि इंपॉर्टेंट है तो उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे राफेल है, तो सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइए कि राफेल कहाँ का है चित्रकार, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से देखते हैं कौन स्टूडेंट बताता है। राफेल, राफेल जल्दी से बताइए कि राफेल कहाँ का चित्रकार है। स्कूल ऑफ एथेंस याद रखिएगा, स्कूल ऑफ एथेंस है यहाँ पे, ये किसका है ये स्कूल ऑफ एथेंस, जल्दी से बताइए यहाँ पर। चलिए तो बताइएगा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पे सेक्रेटिस का है। चलिए तो यहाँ पे सॉरी ये तो क्वेश्चन, चलिए तो यहाँ पे टिशियन का देख लेते हैं, रेप ऑफ यूरोपा। तो रेप ऑफ यूरोपा भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि चलो कम से कम साथ साथ में बताती भी जाऊंगी तो आपको याद रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे टिशियन है, टिशियन का ये समय है, तो टिशियन भी बताइएगा कि कहाँ का कलाकार था, वेनिस का था, फ्लोरेंस का था, कहाँ का था, जल्दी बताइए। पीरियड रेनेसा है यहाँ पर, द रेप ऑफ यूरोपा, याद रखिएगा द रेप ऑफ यूरोपा. तो यहाँ पे अभी हम देख लेते हैं जियोर्जियोन का भी देख लेते हैं। जियोर्जियोन भी बताइए कि कहाँ का कलाकार है, वेनिस का है, फ्लोरेंस का है, कहाँ का है, हॉलैंड का है, जर्मनी का है, बताइएगा। तो यहाँ पे बता देते हैं, ये भी आंधी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जॉर्जियन का है, कैनवास पर तेल रंग है, यहाँ पे उच्च पुनर्जागरण कहाँ पर, ये भी यहाँ पर याद कर लीजिएगा सारे student. Gallery del of the academy ये वेनिस मिलान में है, ठीक है, मिलान में है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं, ये भी हम देख लेते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर बता देते हैं ये मतलब दोनों ही बोल सकते हैं, यहाँ पे सेवियर ऑफ वर्ल्ड भी बोल सकते हैं। एक मिनट फिर से थोड़ा सा गंदा हो गया, तो यहाँ पे सेवियर ऑफ वर्ल्ड भी बोल सकते हैं या फिर सल्वाडोर मुंडी भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये किसका है यहाँ पे, लियोनार्डो दा विंची का है। तो बिल्कुल सेम जैसे मोनालिसा में यहाँ पे स्फुमेतो और चेरस्क्यूरो का यूज़ हुआ था, सेम बिल्कुल इसी में भी यही यूज़ हुआ है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोनों ही। तो यहाँ पे जो इस काल का है तो ये किसका हो जाएगा, आपका चरम पुनरुत्थान काल का हो जाएगा। यहाँ पे बाकी एक अखरोट के कैनवास पर बना है, अखरोट के कैनवास जो होता है उस पर, लेकिन ये यहाँ पर तो नहीं है, ये किसी प्रिंस के पास है यहाँ पर, अभी तो यहाँ पर नहीं है। बाकी तो जो उसका वो तो खो चुकी है, जो रियल वाली थी वो तो खो चुकी है, ये तो अभी किसी ऐसा डुप्लीकेट बनाया गया है जो अभी बनाया गया है दूसरा, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब मतलब सब रहस्यमयी हो जाती हैं, वो गायब हो जाती हैं ऑटोमेटिक। विंची ऐसी रहस्यमयी वो है चित्रकार। <laughs> चल तो यह चित्र यहाँ पे 15 नवंबर 2017 को क्रिस्टी के नीलामी में च-, मतलब सोचो रियल वाली नहीं है, उसके बाद भी कितनी महँगी पेंटिंग नीलामी हुई। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं कि कितना 450 मिलियन डॉलर करीब दो, यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पे करीब कि सोच सकते हो कि आप दो हज़ार नौ सौ सैंतीस, मतलब कितना ज़्यादा अरब में भी हो गया, नीलाम हुआ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आपको मैंने सब पढ़ा ही दिया है, तो सब सारे स्टूडेंट जल्दी से बताइएगा क्लास आपको कैसी लगी। चलिए तो आपकी क्लास यही ख़त्म होती है।